नमस्कार, मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो हम लोगों ने एक वीडियो हम लोगों ने अभी-अभी देखी थी जहां पर हम सदिशों का अदिश गुणनफल निकाल रहे थे और उसको समझना थोड़ा सा आसान हो गया था जब हम लोगों ने क्या यूज़ किया था, हम लोगों ने सिमुलेशन यूज़ किया था। अब हम आज जो है ऐसी ही एक और चीज़ लेके आए हैं जहां पर समझने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है अगर आप टेक्नोलॉजी का सहारा लेते हो, और Abhipsa की टीम आपके लिए यही कर रही है। मतलब हमारे जो स्टूडेंट हैं जिन्होंने हमारा पेड कोर्स लिया हुआ है और हमारे साथ सीख रहे हैं, हम इस बात का बिल्कुल ध्यान रखते हैं कि उनको समझने के समय कोई परेशानी ना हो। और इसी सिलसिले में आज का जो हमारा चैप्टर है, आज का जो हमारा डिस्कशन है, वो क्या रहने वाला है ये देखते हैं। तो आज जो है भौतिकी में हम सदिशों का सदिश गुणनफल मतलब क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स ये देखने वाले हैं। और आप बिल्कुल पेन कॉपी उठा के नहीं किनारे कर दीजिए और हम मेरे साथ लग जाइए, क्योंकि यहाँ पर मेन मुद्दा है समझ का। अगर आप समझ पाए तो फिर बहुत सारी चीज़ें आपके लिए बहुत आसान होने वाली हैं। तो चलिए देखते हैं कि जो सदिशों का सदिश गुणनफल होता है वो क्या होता है। सबसे पहली बात यह है कि गुणा हम तब भी कर रहे थे और गुणा हम अभी भी कर रहे हैं, लेकिन इस बार जो है क्योंकि ये सदिश गुणनफल है इसलिए हम लोगों ने क्रॉस लगाया है। पिछली बार जो है वो अदिश गुणनफल था तो हम लोगों ने क्या लगाया था, डॉट। और इसी के कारण आप जानेंगे कि इसको हम क्रॉस प्रोडक्ट कहते हैं और उसको हम डॉट प्रोडक्ट भी कहते हैं। अब ये जो क्रॉस प्रोडक्ट है हम निकाल रहे हैं, यहाँ पर होता क्या है, सबसे पहले चाहिए हमको क्या, एक वेक्टर, ठीक है, ये हमारा पहला वेक्टर आ गया। और इसी तरीके से हमको जो है यहाँ जरूरत पड़ गई दूसरे वेक्टर की। हम दोनों वेक्टर मतलब दोनों सदिशों को लेके इनका क्रॉस प्रोडक्ट निकालने वाले हैं। क्या करना चाहिए, तो पहले तो नाम रख दो ताकि जो है हमको समझ में आए कि हम किससे किसकी बात कर रहे हैं। अब ये उठा के हम जो है ए डॉट बी, ये ए क्रॉस बी हमको यही निकालना है। और ए क्रॉस बी निकालने के लिए हम करने क्या वाले हैं, हम जो है ये उठा के इधर लाएंगे और इसको उठा के ऊपर ले जाएंगे। ये करने से हमको जो है यहाँ पर एक समांतर समानांतर चतुर्भुज मिल रहा है। और अगर हम इस समानांतर चतुर्भुज का एरिया निकालने, क्षेत्रफल निकालने, तो हमको परिमाण मिल जाएगा किसका, हमारे अगले सदिश का, ठीक है। तो अब जो है परिमाण निकालने के लिए हम जो है इसका क्षेत्रफल निकालते हैं और आपको पता होगा कि क्षेत्रफल निकालने का तरीका क्या होता है। लेकिन अब हमको क्या चाहिए भाई, हमको हमको एक दिशा की भी जरूरत है। और ये दिशा कैसे पता चलेगी, आप जो है पहले ये देखिए कि हम किसका गुणा किसके साथ कर रहे हैं। यहाँ देखिए ए क्रॉस बी कर रहे हैं और इसका जो नियम है वो दाएं हाथ का नियम है। वो क्या कहता है कि जब भी हम जो है कोई vector product निकाल रहे हैं तो जिन दो वेक्टर्स का गुणा हो रहा है अपना हाथ इस तरीके से रखिए कि पहला वेक्टर से दूसरी वेक्टर की ओर हमारा, हमारी उंगलियाँ घूमें। मतलब अगर जो है मैं यहाँ पर हमारा पीला वाला वेक्टर ए है, नीला वाला वेक्टर बी है, तो मैं अगर हाथ ऐसा रखूँ और उसके बाद में इस तरीके से घुमाऊँ अपनी उंगलियों को कि वो बी की ओर बंद होती हैं, तो मेरा अंगूठा कहाँ पॉइंट करेगा? यहाँ देखिए, ये देखिए कि मेरा अंगूठा पॉइंट करेगा किधर? अंदर की ओर। तो जब भी जो है हमको दिशा जाननी है, हम इसी तरीके से दिशा जानेंगे। तो अब यहाँ पर जो है दिशा निकालिए, तो चलिए यहाँ देखते हैं, ये आ गई हमारी दिशा, आके लगा तीर सीधा निशाने पे, और वो कहाँ जा रहा है? वो अंदर की ओर जा रहा है, ठीक है। तो अब जो है एक और बात करनी है कि ये जो अगर वो अंदर जा रहा है तो आपको जो है जो तीर है, मान लीजिए आपके पास में एक एरो है, एक तीर है, कैसा एरो है भाई? ये इस तरीके का एरो है जिसमें चार पंखुड़ियाँ लगी हुई हैं, तो आपको उसके पीछे जो है ऐसा क्रॉस जैसा दिखेगा, वही चीज़ यहाँ पर दिख रहा है देखिए। तो ये जो क्रॉस आपको नजर आ रहा है ये बता रहा है कि आपका तीर अंदर घुसा हुआ है। ये दिशा के बारे में बात हुई। हम लोगों ने दिशा कैसे निकाली? ए से बी की ओर उंगलियों को घुमाया और दाएँ हाथ की उंगलियों को, और ए से बी की ओर घुमाने पर जो अंगूठा मुझे दिखाएगा वही मेरी दिशा होगी। तो यहाँ तक की बात तो हमको समझ में आ गई। अब हमको देखना है कि अगर हम दिशा पलट दें, मतलब अगर हम बी क्रॉस ए निकालेंगे तो क्या ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए दोनों एक ही जैसी बात है? उत्तर है नहीं। तो अगर हम बी क्रॉस ए निकालते हैं तो पहले बी जाएगा फिर ए आएगा, और इस तरीके से अभी परिमाण की बात करेंगे तो परिमाण के लिए फिर से हम जो है समानांतर चतुर्भुज बनाएँगे, और इस समानांतर चतुर्भुज में क्या करना है, क्षेत्रफल निकालेंगे तो उसको, उससे हमको परिमाण मिल जाएगा। अच्छा, एक और चीज़ जो हमको यहाँ पर ध्यान देनी चाहिए वो है दिशा। अब दिशा के लिए जो है हम क्या करते हैं, दिशा के लिए हम यही करते हैं कि इस बार भी पहले जो वेक्टर है वहाँ से दूसरी बार दूसरा जो वेक्टर है उस दिशा की ओर हम अपनी उंगलियाँ घुमाएँगे। तो पहले वेक्टर कौन सा है, बी है, और दूसरा वेक्टर कौन सा, ए है। तो अब मैं बी से ए की ओर अपनी उंगलियाँ घुमा रहा हूँ, और इस बार अंगूठा किधर आ रहा है, आपकी ओर आ रहा है। तो इस बार जो है अगर आपकी ओर आ रहा है तो हमारा तीर भी इसी तरीके से घुसेगा। तो ये आ गया हमारा तीर, और इस बार हमारा तीर किधर जा रहा है, इस बार हमारा तीर बाहर की ओर, मतलब आपकी ओर जो है दिशा दिखा रहा है, ठीक है। और यहाँ अगर आप ध्यान से देखें तो हमको क्या नज़र आ रहा है, ये देखिए ये दिशा हो गई, और ये हमारा जो तीर का निशान है वो असल में तो है नुकीला ना, तो जब अगर आपको नुकीला नगर नज़र आएगा तो हम एक गोला बनाएँगे और गोले के अंदर बिंदु अगर डाल देते हैं तो उसका मतलब होता है कि जो भी हमारा रिजल्टेंट वेक्टर है उसकी दिशा किधर है, आपकी ओर है, ठीक है। अब जो है हम आगे की बात करते हैं कि ये जो दो डंडियाँ हैं वो क्या बता रही हैं। ये जो दो डंडियाँ लगी हुई हैं इसको बोलते हैं मॉड्यूलस, और ये सिर्फ परिमाण की बात करती हैं, मतलब यहाँ पर हम दिशा की नहीं सिर्फ उसके आंकिक मान की बात कर रहे हैं। और आंकिक मान क्या होता है, आंकिक मान होता है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल। तो हम अगर इस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकाल लें तो हमको चिंता नहीं करनी है। चलिए अब आगे की बात क्या हो सकती है, तो आगे की बात ऐसी है कि हम लोगों ने यहाँ पर ए क्रॉस बी के लिए ए बी साइन थीटा का जो है यहाँ पे वैल्यू देखा देखिए, और ये जो ए बी साइन थीटा की जो वैल्यू आ रही है इसमें हम अगर थीटा बदलते जाते हैं तो क्या-क्या अंतर, क्या-क्या बदलाव हमें देखने के लिए मिलेंगे, ये चीज़ें देखते हैं। तो सबसे पहले ले आए हम थीटा को नीचे। अब यहाँ पर थीटा का मान अगर मैं शून्य डिग्री रख दूं तो बताइए यहाँ पर ए बी साइन थीटा है और साइन थीटा साइन शून्य का मान क्या होता है, शून्य। तो हमको यहाँ पर उत्तर क्या मिलेगा, शून्य ही मिलेगा। मतलब एक दूसरे से नब्बे अंश कोण बनाने वाली जो साइन, हाँ साइन एक दूसरे के जो है अनुदिश I cross I, J cross J, K cross K, ये सारी के सारी जिन जिन भी वेक्टर्स की दिशा एक जैसी होती है उनका जो है क्रॉस प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। अगर नब्बे अंश का कोण बनाए तो, तो नब्बे अंश का मान तो साइन नब्बे मतलब एक होता है, इसलिए जो है हमको साइन नब्बे का मान एक मिला और अब हमको जो है क्षेत्रफल अधिकतम मिलेगा। अगर एक सौ अस्सी हो जाए तो फिर एक दूसरे के अनुदिश है, बस विपरीत दिशा हो गई, इसलिए फिर से हमको शून्य मान मिलेगा। और इसी तरीके से अगर दो सौ सत्तर हो जाए तो अब आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पर हमको ऋण एक मिलने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोगों ने ध्यान में रखी। अब इसके हिसाब से जो है हम सदिशों का जो है कैसे निर्धारण करते हैं ये देखिए। तो हमारे पास में आ क्या आ गया, आई आया, आई क्रॉस आई। अब आई क्रॉस आई मतलब आई और आई दोनों के दोनों की दिशा क्या है, एक दूसरे के समांतर है या वो एक ही दिशा में है, तो इसका मान कितना मिलना चाहिए, शून्य मिलना चाहिए। इसी तरीके से हमको जे क्रॉस जे करने से भी शून्य मिलना चाहिए। क्यों? क्योंकि जे और जे की भी दिशा एक जैसी है। और इसी तरीके से के क्रॉस के करने से भी हमको शून्य ही मिलना चाहिए। तो ये बात आप लोगों ने समझ ली। तो यहाँ हमारा उत्तर कितना है, शून्य है, देखिए, ठीक है। अब अगली बात करते हैं कि अगली बात यह है कि अगर मैं आई का क्रॉस प्रोडक्ट निकालूं जे से, तो यहाँ पर आई और जे के बीच में जो कोण बन रहा है वो कैसा बनने वाला है, थोड़ा सोचिए और बताइए। ये देखिए, ये हमारा आई है, ये हमारा जे है, बन कितना रहा है, नब्बे अंश का कोण बन रहा है। और ऐसी स्थिति में आई और जे का जो है, अब बताइए क्रॉस प्रोडक्ट है ना भैया, तो अगर मैं परिमाण की बात करूंगा तो मिलेगा एक, और अगर मैं दिशा की बात करूंगा तो देखिए आई से जे की ओर मैंने उंगली घुमाई और हमको किस दिशा में जो है मिल रहा है, के की दिशा में मिल रहा है। तो ये बात तो हमको समझनी चाहिए। इसी तरीके से हम अगर हमारे बाकी सदिशों की बात करें तो जे क्रॉस के करने से हमको फिर क्या मिलेगा, आई मिलेगा, और वो भी धनात्मक मिलेगा। इसी तरीके से के क्रॉस आई करने से भी हमको जे मिलेगा और वो भी धनात्मक मिलेगा। और हर एक बार हमको जो परिमाण मिलने वाला है वो धनात्मक एक या वन मिलेगा, क्योंकि साइन नाइन्टी कितना होता है, वन होता है, ठीक है। तो ये बात समझने के बाद में अब हम उल्टा जो है प्रो, मतलब प्रोडक्ट निकाल लेते हैं। तो हम क्या करेंगे कि जे क्रॉस आई करेंगे, और जे क्रॉस आई मतलब अब जे से आई की ओर, मतलब हमारी दिशा जो है वो अंदर की ओर जा रही है। हम लोगों ने के के बाहर की ओर आने वाली दिशा को धनात्मक माना था, तो विपरीत दिशा में मतलब ऋणात्मक। तो यहाँ देखिए आगे क्या मिल रहा है कि यहाँ पर के क्रॉस आई ऐसा हो रहा है, हम अंदर जा रहे हैं, और यहाँ अंदर जाने के बाद हमको नेगेटिव या ऋणात्मक एक वैल्यू मिलेगी।
ये कैसे कैसे जोड़े हैं, यहाँ देखिए के और जे का गुणा करने से, अब देखिए जे और के का गुणा करने से जो है हमको धनात्मक मिला, के और जे का गुणा करने से मतलब ऑर्डर चेंज कर देने से दिशा बदल जाती है। यही चीज़ तो हमको समझनी है और हमको मिलने क्या वाला है, ऋणात्मक है। ये सारी चीज़ें हम याद कैसे करेंगे? मतलब समस्या ये है कि सीख तो गए सर, लेकिन जब न्यूमेरिकल बनाएंगे तो कहाँ से सोचते रहेंगे। इसके लिए हमारे पास में जो है एक शॉर्टकट ट्रिक है। ये शॉर्टकट ट्रिक लगभग हर टीचर बताते हैं। देखिए अगर मैं इस चक्के को क्लॉकवाइज घुमाना चालू कर दूं, अब मैं जब ये इसको क्लॉकवाइज घुमा रहा हूं तो आप देखिए आई के बाद क्या आया, जे आया। तो आई के बाद में अगर जे आया तो इनका जो है जो क्रॉस प्रोडक्ट होगा वो हमको उत्तर क्या देगा, के। और कैसा देगा, क्योंकि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घड़ी की दिशा में जो है हमारा चक्का घूम रहा है इसलिए धनात्मक। उसी तरीके से जे क्रॉस के करने से क्या मिलेगा, आई मिलेगा, और कैसा मिलेगा, धनात्मक। के क्रॉस आई करने से क्या मिलेगा, जे मिलेगा, और वो भी धनात्मक। यहाँ तक की बात हम लोगों ने समझी। अब हम बात करेंगे कि अगर मैं आई क्रॉस के निकालूं, मतलब मेरे चक्के की घुमा, घूमने की दिशा क्या हो गई, उल्टी हो गई। अब एंटी क्लॉकवाइज में घूम रहे हैं तो आई क्रॉस के से क्या मिलेगा, जे, लेकिन ऋणात्मक। जे क्रॉस के क्या मिलेगा, आई, लेकिन ऋणात्मक। और जे क्रॉस आई क्या मिलेगा, के, लेकिन ऋणात्मक। ये बातें आप लोगों ने समझी। चलिए आगे बढ़ के देखते हैं अब आगे क्या है। आगे ये है कि हमको ऐसे किसी मतलब डेटा की जो है ज़रूरत है, ऐसा किसी सवाल की ज़रूरत है जहां से हम सीख सकें कि हम कैसे क्रॉस प्रोडक्ट निकालेंगे। ठीक है, तो चलिए हमारे पास में पहला जो है प्रश्न आ गया। ए वेक्टर है हमारा two I plus three J plus four K और वेक्टर बी हो गया हमारा three I plus five J minus six K. अब इनका क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है। मामला थोड़ा सीरियस है, आप अब समझने के लिए तैयार हो जाइए, इधर उधर से ध्यान हटाइए और भिड़ जाइए मेरे साथ। तो आगे क्या करते हैं, हम पहले ए ले आते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है भैया, क्रॉस लगा के बी ले आएंगे। ठीक है, अब इस क्रॉस प्रोडक्ट में करना क्या है, पहले तो हम जो है इस क्रॉस प्रोडक्ट के लिए जो है कुछ तैयारियां कर लेते हैं। वो क्या-क्या तैयारी है, हमारा ए वेक्टर हम लोगों ने हटाया, हमारा बी वेक्टर हम इधर लेके आ जाएंगे, यहाँ रख देंगे, और इनके बीच में भैया क्रॉस लगा दो। चलो ठीक है, ये क्रॉस लग गया। अब आगे क्या करना है, इनको क्रॉस प्रोडक्ट के लिए इसको पहले किनारे कर लेते हैं। चलो भाई किनारे ले जाके रख देते हैं। अब ये किनारे रखने के बाद में हम जो है यहाँ ये जो डिटर्मिनेंट वाला आपको साइन दिख रहा है, मैट्रिक्स वाला आप व्यू आप लोगों ने सुना होगा, ये उस तरीके का साइन है। सबसे पहले हम आई जे के इन सबको इनवाइट कर लेते हैं। भाई आई आ गया, जे आ गया, के आ गया। अब सबसे पहले हमको किस वेक्टर की जरूरत है, ए वेक्टर की, क्योंकि ए क्रॉस बी है तो हम पहले ए को रखेंगे। तो ए की जितनी भी वैल्यूज़ हैं हम वहाँ पे आई के नीचे आई की वैल्यू, जे के नीचे जे की वैल्यू और के के नीचे के की वैल्यू ला के रख देंगे। ठीक है, अब इसके बाद में अगली बात क्या करना है, भाई वेक्टर बी की भी तो बात करेंगे, तो वेक्टर बी को ले आते हैं। यहाँ पर आई की जगह आई की, जे की जगह जे की और के की जगह देखिए ऋण साइन के साथ में आ रहा है ना, मतलब वो धनात्मक है ऋणात्मक है, ये सारी चीज़ें धनात्मक है तो छोड़ दी हम लोगों ने, लेकिन ऋणात्मक वैल्यू नहीं छोड़ेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब इनको एक एक करके भेजते जाते हैं। सबसे पहले हमको क्या निकालना है, हमको पहले निकालना है आई, तो हम लोगों ने आई को वहाँ रख दिया। अब जो बचा हुआ है यहाँ पर जो है हम एक एक करके मान डालते जाते हैं। पहले हम लोगों ने ये तीर की दिशा ली थी और उसके बाद में नीचे बीच में साइन लगा के यहाँ पर जो है हम दूसरी दिशा ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमको जो है आई का जो मान निकालना है, मतलब आई के साथ में ब्रैकेट लगाना पड़ेगा ना, और ये ब्रैकेट लगाएंगे तो फिर जो है हमको ये वैल्यूज़ मिल जाएंगे, ठीक है। तो अब जो है आई की वैल्यूज़ को ला के रख देते हैं किनारे, और अब हमको निकालना है जे। जे निकालने के लिए क्या होगा कि जे को जो है हम ऐसे किनारे कर देंगे। अब देखिए इस लाइन में भी जे है और इस लाइन में भी जे है, तो ये जो जे है इन दोनों लाइंस में है, तो हम ये दोनों लाइंस जो है कवर कर देंगे, ठीक है। इसी तरीके से इसको भी कवर कर दो। अब जो है जो बची वैल्यूज़ हैं उसमें जो है हम क्या करेंगे, पहले तो जे ले, ले जाके वहाँ रखते हैं। अब यहाँ देखिए जे के पहले हम लोगों ने एक ऋण चिन्ह लगाया हुआ है, उसका कारण क्या है ये मैं बताऊंगा। देखिए क्या है कि हम जो है जब आई का जो है कैलकुलेशन कर रहे थे तब हम लोगों ने ये दोनों ढका था और हम जे क्रॉस के कर रहे थे। उसी तरीके से यहाँ पर भी जो है जे क्रॉस के कर रहे थे, लेकिन जब हम लोगों ने जे के लिए किया है तो देखिए यहाँ पर के क्रॉस आई होने के बजाय आई क्रॉस के कर रहे हैं, और इसीलिए जो है वहाँ पर ऋण चिन्ह लगाया है, क्योंकि ऑर्डर बदलने से दिशा बदल जाती है, ठीक है। तो अब जो है यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये देखिए ये जो दो है और तीन है, इस ऑर्डर को हम पहले लेंगे। यहाँ पर ये दोनों वैल्यूज उठा के वहाँ डालेंगे, ठीक है। तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करके हम लोगों ने ये वैल्यू डाली, फिर बीच में लगता है माइनस साइन, तो माइनस साइन लगाने के बाद में फिर हम जो है ये वाला दिशा लेंगे और यहाँ पर अब तीन और चार को गुणा करके लिख के देंगे, ठीक है। तो तीन और चार गुणा किया। अब इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिलता है चौबीस और माइनस जे जो है बाहर भी है और एक माइनस साइन अंदर भी है। तो इस तरीके से हमको जे मिल गया चौबीस और उसको लाके भी यहाँ रख देते हैं, ये हमारे उत्तर का हिस्सा है। अब क्या निकालना है, के। तो के निकालने के लिए क्या करेंगे, इस लाइन को और इस लाइन को ढक देंगे। तो इस लाइन को और इस लाइन को ढको भैया, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर भी ढकेंगे और इसके बाद में हम जो है अब के को उठा के वहाँ रख देंगे। के रखने के बाद में ब्रैकेट लगाएंगे और आगे बढ़ेंगे। तो अब इस ब्रैकेट में सबसे पहले क्या आएगा, देखिए यहाँ पर हम एरो लगाते थे, एरो लगाओ, ये एरो आ गया और ये एरो लगाने के बाद में जो है दो गुणा पाँच वो जो है वहाँ जाएगा, ठीक है, दो गुणा पाँच चला गया। इसके बाद में बीच में लगाते हैं माइनस साइन और माइनस साइन लगाने के बाद में अब हमको क्या करना चाहिए, यहाँ एरो चाहिए, तो तीन गुना तीन, अब ये तीन गुना तीन जो है यहाँ आ जाएंगे और इस तरीके से जो है हमको के वाला ब्रैकेट भी मिल गया। इस के वाले ब्रैकेट के अंदर जो है जो चीज़ें हैं उसको सॉल्व करने के बाद में हमको के की वैल्यू मिली वन।
ठीक है। तो ए क्रॉस बी निकालने के लिए हम लोगों ने ये सारी चीज़ें देख ली। अब ए क्रॉस बी को सही ढंग से थोड़ा लिख लेते हैं। सबसे पहले चलो भैया आई आ गया, आई कितना है, माइनस थर्टी एट है, प्लस फिर जे आ जाएगा और फिर आ जाओ भैया जे, और उसके बाद में जो है फिर के आ जाएगा, और इस तरीके से हमको ए क्रॉस बी की वैल्यूज निकल गई। यहाँ ध्यान देने वाली बात क्या है, देखो कि ए क्रॉस बी जो है वो कैसा प्रोडक्ट देने वाला है, vector product देने वाला है, और इसलिए हमको यहाँ आई भी दिख रहा है, हमको यहाँ जे भी दिख रहा है और यहाँ पर के भी दिख रहा है। यही बात तो है, यही अंतर तो है, और इनकी दिशा भी तो एक निश्चित दिशा होगी भाई। तो ठीक है, अब हमको जो है आई जे के वाला जो है जब भी मिले और हमको नंबर चाहिए ना भाई कि ए वेक्टर जो है बी वेक्टर से मल्टीप्लाई हो गया, सी वेक्टर की लंबाई कितनी है, परिमाण कितना है, जाना कितने किलोमीटर है, तो परिमाण निकालने के लिए क्या करते हैं, परिमाण निकालने के लिए आर को कॉपी कर लेते हैं और उसके बाद में जो है यहाँ पर अंडर रूट लगा के, ठीक है, अंडर रूट लगाएंगे। देखो X square plus Y square plus Z square, इसका कारण मैंने आपको हमारे रेगुलर वीडियोस में भी बताया है और शायद यहाँ पर भी बताया होगा। तो हम यहाँ पर लगा देंगे अंडर रूट और हमको परिमाण मिल जाएगा। इसी तरीके के बहुत सारे सिमुलेशन, इसी तरीके की कंसेप्चुअल चीज़ें आपको ABHIPSA के प्लेटफॉर्म में मिलने ही वाली हैं। हम इसी बात के लिए तो मेहनत करते हैं भाई। तो अगर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है हमारी वेबसाइट www.abhipsa.in इसका जो है लिंक दिख रहा होगा। आपको कुछ जानना है तो हमारा व्हाट्सएप लिंक है, आप मैसेजेस कीजिए, कॉल कीजिए, आपको वहाँ पर से भी इंफॉर्मेशन मिल जाएंगी। और इसके साथ साथ प्ले स्टोर में हमारा जो एप्लीकेशन है, आप वहाँ से ये एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिए, कुछ सैम्पल वीडियोस भी मिलेंगी। और उसके बाद में अगर आप हमारा कोर्स खरीदते हैं तो आप मेरा जो कूपन कोड है, मेरा जो कूपन कोड है वो क्या है, A B T Abhinav Tushanshu hundred. अगर आप ये कूपन कोड लगाएंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट तो मेरी तरफ से मिलेगा। तो आइए इंस्टॉल कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और फिर इसी तरीके के मज़ेदार वीडियोस जो है आपको मिलते रहेंगे। तो चलते हैं अगले वीडियो में, फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।